इस बॉक्स में मैंने ऑर्डर किया है रेडमी का लेटेस्ट सस्ते बजट रेंज में आने वाला 5G smartphone, जिसकी आज हम करने जा रहे हैं unboxing. तो दोस्तों ये मैंने रेडमी की खुद की ऑफिशियल वेबसाइट से ऑर्डर किया हुआ है। अमेजन पर बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। दोस्तों जब भी आप ऑनलाइन कुछ परचेसिंग करते हो तो हमेशा कैमरा के सामने ज़रूर बॉक्स ओपन करें, नहीं तो कुछ भी स्कैम हो सकता है। इसलिए हम यहाँ पर कैमरा के सामने ओपन कर रहे हैं दोस्तों। तो ये बॉक्स ओपन हो गया, अरे वाह, बिल आ गया और ये आ गया हमारा smartphone. और बिल्कुल Redmi 13C जो 4G वाला है उसी के जैसा बॉक्स ये आता है, बस यहाँ पर 5G लिखा हुआ दिखता है। और ऊपर देखिए एट जी बी रैम और one twenty eight G B के इंटरनल स्टोरेज को मेंशन किया गया है। ये हमारे पास बेस वेरिएंट है, एट जी बी रैम नहीं बल्कि आपको फोर जी बी रैम मिलती है। कंपनी ने यहाँ पर चालाकी चली है जिससे आपको लगे कि यहाँ तो हम एट जी बी रैम वाला फ़ोन परचेज कर रहे हैं, जबकि वो वर्चुअल रैम को ऐड करके लिखा गया है। बॉक्स पर आपको कहीं भी मोबाइल का डिजाइन नजर नहीं आएगा। बैक साइड में हाईलाइट features को मेंशन किया गया है, जिन्हें मैं वीडियो में आपको आगे बताता रहूंगा। चलिए दोस्तों फटाफट से इस बॉक्स को करते हैं ओपन और देखते हैं अंदर हमें smartphone कैसा देखने को मिलता है। तब तक आप भी चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियोस आपके लिए यहाँ पर रेगुलर आती रहती हैं। तो बॉक्स ओपन होते ही सबसे ऊपर हमें नजर आता है smartphone. इसे हम साइड रख के अंदर देखते हैं। एक छोटा सा बॉक्स दिया गया है, इसके बैक साइड में सिम इजेक्टर पिन लगी हुई है और अंदर quick start guide, user manual. Cover इसमें भी नहीं मिलता है दोस्तों, वो अलग से परचेज करना पड़ेगा। चार्जर अडेप्टर जो है एक छोटा साइज का दिया गया है और ये टेन वोल्ट का है, फाइव वोल्ट टू एम्पियर की आउटपुट रेटिंग इस चार्जर से हमें मिलती है। दोस्तों सोचने वाली बात यह है कि हम 5G smartphone purchase कर रहे हैं इतने पैसे लगा के और एक अठारह वोल्ट का फास्ट चार्जर तक कंपनी नहीं दे पाई। बॉक्स पर आपको दिख जाएगा दोस्तों अठारह वोल्ट का फास्ट चार्ज सपोर्ट करता है ये, वो अलग से परचेज करना पड़ेगा। तो कंपनी ने यहाँ पर बहुत बड़ी कंजूसी की है। दस वाट का जो चार्जर होता है काफ़ी ज़्यादा टाइम लेता है मोबाइल को फुल चार्ज करने में। smartphone पर आने से पहले हम प्राइस को जान लेते हैं। दोस्तों ये तीन वेरिएंट में आपको मिलेगा। हमारे पास बेस वेरिएंट है four G B RAM one twenty eight G B के इंटरनल स्टोरेज के साथ। ये आपको अमेजन पर या रेडमी की ऑफिशियल वेबसाइट पर मिलेगा दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का। इसका दूसरा वेरिएंट आता है six G B one twenty eight G B variant जो बारह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये का, और eight G B two fifty six G B variant आपको चौदह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये का काफ़ी ज़्यादा ओवर प्राइस्ड मिलता है दोस्तों। साढ़े चौदह हज़ार रुपये में इससे कई गुना बेटर smartphone आपको मिल जाएंगे मार्केट में। वीडियो में अंत तक बने रहिए, आपको सब कुछ समझ आ जाएगा कि ये smartphone कितना ज़्यादा ओवर प्राइस्ड है। तो दोस्तों इसे हम रैपर से करते हैं आज़ाद और ये smartphone का फ्रंट लुक निकल के आ गया। कोई प्री अप्लाइड स्क्रैच गार्ड इस पर लगा हुआ नहीं मिलता है और ऊपर से ये ड्रॉप नॉच display के साथ आता है, जबकि आज के टाइम में सात आठ हजार रुपए के smartphone तक में आपको पंच होल display मिलती है। इवन आपको डायनेमिक आइलैंड वाली फीलिंग देने वाले smartphone भी कई है मार्केट में। अब इसका बैक पैनल आपको दिखाते हैं। प्लास्टिक पॉलीकार्बोनेट बॉडी, डिजाइन काफी बढ़िया, यहाँ पर लाइट का रिफ्लेक्शन भी आपको बहुत बढ़िया देखने को मिलता है, बिल्कुल फ्लैट है। नीचे रेडमी की ब्रांडिंग की गई है। ऊपर जो कैमरा मॉड्यूल है यहाँ पर आपको दो बड़े बड़े साइज के बराबर लेंस नजर आएंगे। लेंस हल्के से उठे हुए हैं और यहाँ जो मेन प्राइमरी कैमरा है वो 50 मेगापिक्सल का है। दूसरा यूजलेस एआई लेंस कैमरा या फिर हम माइक्रो या फिर डेप्थ सेंसर कैमरा इसे बोल सकते हैं, विद एलईडी फ्लैश लाइट दिया गया है। फ्रंट में जो ड्रॉप नॉच है इसके अंदर आपको मिलेगा 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। चलिए दोस्तों फटाफट से सारे टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करते हुए आगे बढ़ते हैं और मोबाइल को फटाफट से बूट करते हैं। मोबाइल के एज और बेजल्स को भी देख लीजिए, कॉर्नर ऊपर से पतले पतले हैं, नीचे चिन थोड़ी सी ज्यादा आपको नजर आएगी। मोबाइल के चारों कॉर्नर राउंडेड और साइड पैनल बिल्कुल फ्लैट। राइट साइड में पावर ऑन की, जस्ट ऊपर वॉल्यूम रॉकर्स, फिंगरप्रिंट सेंसर भी पावर ऑन की पर अटैच्ड है। ऊपर की साइड आपको कोई सेकेंडरी माइक नहीं मिलेगा, ना ही डुअल स्टीरियो स्पीकर। ऊपर से रेडमी कंपनी तो आप आईआर ब्लास्टर देना भी भूल चुकी है। बगल में 3.5 mm का ऑडियो जैक दिया हुआ है और लेफ्ट साइड में मिलती है सिम ट्रे। और इस ट्रे को तो सिम इजेक्टर टूल की सहायता से ओपन करके देखना ही पड़ेगा कि ट्रिपल कार्ड स्लॉट है कि हाइब्रिड स्लॉट है। तो दोस्तों ट्रिपल कार्ड स्लॉट मिल जाते हैं, दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड, तीनों एक बारी में आप लगा सकते हैं इस फोन पर। मोबाइल का जो बॉटम है वहां पर आपको प्राइमरी माइक, चार्जिंग जैक और स्पीकर दिया हुआ है। ओवरऑल देखा जाए तो डिजाइन काफी बढ़िया मिल जाता है smartphone का, काफी स्टाइलिश प्रीमियम फिनिशिंग वाला डिजाइन है दोस्तों। इन हैंड फील smartphone काफी बढ़िया लगता है हाथ में, लेकिन मोबाइल के डिजाइन के साथ साथ हमें features भी बढ़िया मिलने चाहिए क्योंकि हम पैसा खर्च कर रहे हैं। सारे टर्म एंड कंडीशन फॉलो करने के बाद फाइनली हमारा smartphone फुली इंस्टॉल हो चुका है दोस्तों। अभी इसको इंस्टॉल करते टाइम वाईफाई की जरूरत भी पड़ती है, बिल्कुल रेडमी 12 की तरह, तो वाईफाई आपको पहले ही कनेक्ट करना पड़ेगा। इसके बाद हम इसकी जो ब्राइटनेस है इसे 100% ले जाते हैं और display करीब से देखिए दोस्तों, display में आपको ब्राइटनेस ठीक ठाक लग रही होगी, लेकिन ओनली 450 निट्स तक की ही पीक ब्राइटनेस मिलती है, तो आउटडोर यूज करने में थोड़ी दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। display के कलर्स बढ़िया लग रहे हैं। इसके अलावा एज और बेजल्स तो आपने देख ही लिए। होम स्क्रीन में राइट साइड में स्क्रॉल करोगे तो सारे एप्लीकेशन आपको नजर आ जाएंगे। आपको लगेगा कि यहाँ पर हमें क्लीन यूआई दिया गया है, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। कंपनी ने फोल्डर में फ्री इंस्टॉल एप्लीकेशन और फ्री इंस्टॉल गेम्स को छुपा के रखा है, तो इनको आप अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं दोस्तों। ये फालतू के ब्लोटवेयर एप्लीकेशन फोन में रखने की जरूरत नहीं है, अपनी पसंद की एप्लीकेशन आप प्ले स्टोर से फ्रेश डाउनलोड कीजिए। इसके अलावा टच काफी स्मूथ और फास्ट मिल जाता है, 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट फोन में आपको मिल जाता है। 6.74 इंच की H D plus I P S L C D दी गई है। इसका aspect ratio twenty two nine, screen resolution seven twenty into sixteen hundred pixel, pixel density two sixty P P I की आपको इसमें मिलती है। साथ ही कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन दिया गया है। मोबाइल की हाइट है 168 मिलीमीटर, 78 मिलीमीटर की विड्थ और 8 mm की थिकनेस, 192 ग्राम इसका वेट है। अंदर 5000 एमएच की बैटरी लगी हुई है। मोबाइल हमारा स्प्लैश प्रूफ के साथ साथ डस्ट प्रूफ भी है दोस्तों। और इसके बाद हम इसकी सेटिंग को ओपन करेंगे। सेटिंग का जो इंटरफेस होता है सभी रेडमी फोन में आपको एक जैसा ही देखने को मिलेगा, जहां आपको सारे ऑप्शन नजर आएंगे। सबसे ऊपर अबाउट फोन सेक्शन इसे ओपन करें दोस्तों, तो यहां पर आपको एम आई यू आई मिलता है 14, स्टोरेज देखिए वन ट्वेंटी एट जी बी का, और स्टोरेज पर क्लिक करोगे तो स्टोरेज मीटर खुलता है, जिससे आपको पता लग जाएगा कि हमारा स्टोरेज आखिर यूज कहां कहां हुआ है। एंड्रॉइड थर्टीन के साथ आता है ये smartphone. कंपनी ने एंड्रॉइड फोर्टीन का अपडेट देने का वादा भी किया है, लेकिन जब तक हमें अपडेट ना मिल जाए तब तक हम यकीन भी नहीं कर सकते, क्योंकि कंपनी सिर्फ कहती है। हालांकि सिक्योरिटी अपडेट तो आपको टाइम टू टाइम मिल ही जाएंगे दो तीन साल तक। डिटेल में चलते हैं दोस्तों, तो यहाँ four G B RAM plus two G B virtual RAM को मेंशन किया हुआ है। रैम टाइप है L P D D R four X. बात करते हैं इसके प्रोसेसर की, तो दोस्तों इसमें आपको मिलेगा टू पॉइंट टू गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर प्रोसेसर और चिपसेट मीडियाटेक डायमेंसिटी सिक्स थाउजेंड वन हंड्रेड प्लस का दिया गया है। ये बेस्ड है सिक्स एन एम के फैब्रिकेशन पर। माली जी फिफ्टी सेवन के ग्राफिक आपको मिलते हैं। स्टोरेज टाइप बढ़िया वाला दिया है यू एफ एस टू पॉइंट टू का, और दोस्तों एक्सपेंडेबल मेमोरी वन टेराबाइट तक आप इस फोन में बढ़ा सकेंगे। अब एक छोटी सी नज़र इसके कैमरा पर डालते हैं दोस्तों, तो कैमरा ओपन करते टाइम जो भी परमिशन मांगे अलाउ कर दीजिए, ताकि हमारा जो कैमरा है वो अच्छे से ओपन हो जाए। तो अब यहाँ पर आपको कैमरा दिखाते हैं, तो कैमरा क्लैरिटी में कोई शक नहीं, बढ़िया कैमरा आपको मिल जाता है। जूमिंग पावर देखते हैं तो टेन एक्स तक का जूम सपोर्ट भी आपको इस फोन में मिल जाता है। इसके अलावा टाइम लैप्स वीडियो मोड में चेक करते हैं तो टेन एटी पी में और सेवन ट्वेंटी पी में थर्टी एफ पी एस में आप इससे वीडियो शूट कर सकते हो। फुल एच डी में तो आप वीडियो बना लोगे, लेकिन सिक्सटी एफ पी एस में आजकल कई दोस्त लोग बनाते हैं, लेकिन वो सपोर्ट इस फोन में आपको नहीं दिया गया है। ऊपर से स्लो मोशन में भी वीडियो शूट करते हो तो वो भी इसमें आपको नहीं मिलता है। नाइट मोड, पोर्ट्रेट मोड का ऑप्शन आपको दिया गया है। फ्रंट कैमरा देखते हैं इसका एट मेगापिक्सल का, तो ठीक ठाक एवरेज सेल्फी कैमरा मैं कहूँगा दोस्तों। जूम सपोर्ट फ्रंट कैमरा तो नहीं मिलता है, लेकिन कैमरा क्लैरिटी ठीक ठाक लग रही है। बाकी तो अपनी अपनी पसंद होती है, आप कमेंट बॉक्स में बताइए कैसा लग रहा है इसका front selfie camera. Front camera पे ध्यान देना चाहिए कंपनियों को, क्योंकि फ्रंट कैमरा आजकल बहुत ज़्यादा यूज होता है रियर के मुकाबले। तो फ्रेंड्स ये था Redmi 13 series का लेटेस्ट 5G smartphone. और अब बात करते हैं इस smartphone को परचेस करने की, तो दोस्तों मुझे यहाँ पर ये smartphone पर्सनली बताऊं तो काफ़ी ज़्यादा ओवर प्राइस लगा। आप ग्यारह हज़ार रुपये खर्च करके इस smartphone को लाए और इसमें आपको मिली क्या एच डी प्लस display, और ऊपर से आपको यहाँ पर टेन वोल्ट का चार्जर अडेप्टर दिया है। प्रोसेसर तो अच्छा मिल जाता है, लेकिन फुल एच डी प्लस display होनी चाहिए आज के टाइम में, जब आप दस हज़ार रुपये से ऊपर खर्च कर रहे हो। और eight G B two fifty six G B variant तो साढ़े चौदह हज़ार रुपये, साढ़े चौदह हज़ार रुपये में तो एक गेमिंग smartphone आ जाता है। आप इसको गेमिंग का समझ के मत खरीद लेना दोस्तों, गेमिंग तो कर लोगे आप इसमें, लेकिन वो मज़ा नहीं आएगा, नेक्स्ट लेवल वाली गेमिंग नहीं कर पाओगे, प्रो लेवल वाली, और आप परेशान हो जाओगे। और लॉन्ग टाइम अगर गेमिंग करते हो इसमें तो ये फ़ोन हीट हो जाएगा और बार बार लैग भी करेगा। इसीलिए दोस्तों मेरे हिसाब से अगर इसका कीमत नौ साढ़े नौ हज़ार रुपये हो जाए कल के दिन, तभी इसको परचेज करने की सोचना, अदरवाइज तो इससे बढ़िया Redmi 12 का ही लो दोस्तों। मैं ये नहीं कह रहा कि Redmi कंपनी के फ़ोन बुरे हैं, ये प्राइस के हिसाब से नहीं बना हुआ है दोस्तों। Redmi 12 5G आप ले सकते हैं दोस्तों, वो भी ग्यारह साढ़े ग्यारह हज़ार रुपये का ऑफर का यूज़ करके काफ़ी सस्ते में मिल जाता है। और इससे बढ़िया पंच होल display मिलेगी, ग्लास बैक पैनल आपको उसमें मिलेगा, साढ़े बाईस वॉट का फास्ट चार्जर भी उसमें दिया गया है, फुल एच डी प्लस display भी आपको उसमें मिल जाती है। तो इससे बेटर वो smartphone आपके लिए रहेगा। बाकी तो अपनी अपनी पसंद आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। दोस्तों क्या आपने इसे परचेज कर लिया है? अगर कर लिया है तो मोबाइल के बारे में कोई भी अच्छा या बुराइयां कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजिए, जिससे हमारे अन्य व्यूअर्स को भी कुछ ना कुछ मदद मिले। तो आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सभी के जरूर कुछ ना कुछ काम आएगी।